क्वेश्चंस पे मैंने अभी एलडी करा रहे थे। एलडी आपको मैंने हड्डी करा दी, हड्डी पहले करा दिया ना, हड्डी के बाद अब आते हैं एलडी। हड्डी मतलब होमोजीन होमोजीनियस differential equations, अब आता है linear differential equations, हड्डी एंड एलडी, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे क्या होता है, हमने इसके तीन मेथड बताए हैं, तीसरे सेकंड मेथड पे आते हैं यहाँ पे। अब हम क्या करते हैं, हमने बताया आपको डी वाई डी एक्स ही होगा, इधर ले जाएंगे, जो नंबर ऊपर होगा वो होना चाहिए, इसको ऐसे लेके जाएंगे। देखो जैसे हम पहले करना चाह रहे हैं, इसको मान लिया हम ऐसे करना चाह रहे हैं, D y upon d x equal to, इसको उधर भेज दें तो one upon x minus y plus two ये हो जाएगा। तो इसको हम सेपरेट नहीं कर सकते, सेपरेट कर सकते हैं, नहीं कर सकते, हम इसको कुछ नहीं बना सकते। इसलिए ये क्वेश्चन क्या करना है, इसको इसको उधर भेज देते हैं। इसको जैसे भेजेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, देखिए d x upon d y equal to x minus y plus two. I hope समझ में आया होगा। अब क्या करेंगे, हमने क्या कहा था, यदि हमारे पास एल डी है, एल डी होगा तो जो नंबर हमारे पास ऊपर होता है वही नंबर यहाँ पे सेकंड पे होना चाहिए। तो देखो वही बन रहा है, d x upon d y minus इधर लेके आ जाए x equal to two minus y, ऐसे कर लेते हैं। तो ये नंबर, ये नंबर और ये नंबर देखो सेम है नहीं, अरे यहाँ पे वन लिख लेंगे, ठीक है, आई बात समझ में आया। तो यहाँ पे कंपेयर करते हैं, किससे कंपेयर कर, कंपेयरिंग करते हैं, d x upon d y plus p x equal to q से कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास p equal to minus one and q equal to two minus y ये आ जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, कंपेयर करने के बाद इस ये वैल्यू को हम लिखते हैं I F, I F integrating factor, integrating factor. तो यहाँ पे क्या हो जाता है, ई की power integral p d y हो जाएगा। तो यहाँ पे इक्वल टू ई की power integration minus one minus one d y, तो इसलिए ई की power minus y I F. I hope समझ में आया होगा। अब लिखते हैं यहाँ पे x into I F equal to integral integral q into I F d y, value put कर देंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, क्यू की टू माइनस वाई ब्रैकेट में ई की power minus y d y I hope समझ में आया होगा। इंटीग्रेशन है, यहाँ पे तो हो जाएगा एक्स इंटू ई की पावर माइनस वाई, इसको वाई वाई कैंसिल नहीं करना है। अब यहाँ पे क्या करना है, इक्वल टू इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटीग्रेशन टू बाहर आ जाएगा, ई वाई डी वाई ये आ जाएगा। अब अगले अगेन करेंगे माइनस इंटीग्रल ई की power minus y y d y, पे d integration d y d x कर लिया। यहाँ पे एक्स ई की power minus y equal to two, यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इसे लिख देते हैं फिलहाल इंटीग्रेशन ई की power minus y d y. यहाँ पे फर्स्ट सेकंड लगाते हैं, यहाँ पे हमारे पास आएगा, जैसे इसका लगाएंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, वाई प्लस का ई की पावर माइनस वाई, फिर माइनस इंटीग्रेशन ई की power minus y d y, इसका वन हो जाएगा। यहाँ पे करेंगे डिफरेंशियल तो इसका वन हो जाएगा, ये नंबर ये नंबर माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। जैसे माइनस होते ही तो यहाँ पे ई की पावर वन बचेगा, तो यहाँ पे एक्स ई की power minus y equal to यहाँ पे बचेगा ई की power minus y plus y e की power minus y plus c, e की पावर वाई कैंसिल कर सकते हो, यहाँ पे लिख सकते हैं, आंसर हो जाएगा। I hope समझ में आया होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, लगाइएगा, सॉल्व करिएगा। अगला क्वेश्चन मैंने लिखा है, यहाँ पे लिखा है, तो इसको क्या करेंगे, हमारे पास y लिखा है, इस वाले को उधर भेज देते हैं, पहले इसको हमने इधर भेजते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, y d x upon d y equal to x plus two y की पावर थ्री, वाई को इधर से भेज देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, d x upon d y minus x upon y equal to two y square. I hope समझ में आया होगा। यहाँ पे कंपेयर करेंगे, जैसे कंपेयर करेंगे p बराबर minus one upon y and q बराबर टू वाई स्क्वायर, ठीक है। ऊपर आ जाते हैं, क्वेश्चन आ जाता है हमारे पास, I F equal to integration E की पावर, यहाँ पे I F बराबर ई की power integration P D Y, value put कर देंगे ई की पावर माइनस आगे integration one upon y d y, इसका मतलब माइनस ई की पावर माइनस लॉग वाई, ये माइनस आगे भेज देते हैं तो हो जाएगा ई की power log one upon y, इसका मतलब वन अपॉन वाई। फिर अगेन करेंगे, अगेन करते हैं, यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा क्या, x into I F equal to integration Q I F d y, value put करेंगे। जैसे हम वैल्यू, अरे देखो ना यहाँ पे बोलते रहते हो बीच बीच में, यहाँ पे क्या क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, हमारे पास क्या है एक्स डी एक्स बराबर फार्मूला रख रहे हैं, फार्मूले में कोई कंफ्यूजन हो रही है, नहीं हो रही ना। तो यहाँ पे क्या किया हमने, एक्स into one upon y हो गया। इसकी जगह पे रखेंगे क्या लिखा है यहाँ पे? टू वाई स्क्वायर इंटीग्रेशन यहाँ पे क्या है? Into one upon y d y, ये से कैंसिल हो गया, यहाँ पे वाई तो बचेगा, यहाँ पे क्या है? X upon y equal to two बाहर इंटीग्रेशन वाई डी वाई। समझ में आ रहा है? ऊपर चले यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखा हमने? लिखा एक्स अपॉन वाई लिखा ना, इक्वल टू इंटीग्रेशन करेंगे, टू पहले रहेगा, वाई स्क्वायर करेंगे, वाई स्क्वायर होगा अपॉन टू आएगा, प्लस सी होगा, टू से टू कैंसिल आउट, इस वाई को इधर भेज दें, भेजना चाहे इधर भेज दो, तो x equal to y cube plus y c answer. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा समझिएगा, नहीं आए पूछिएगा। धन्यवाद। अगला क्वेश्चन करा रहे हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है हमारे पास x d y upon d x plus two y equal to x square log x. तो यहाँ पे हमने बताया क्वेश्चंस करने से पहले यहाँ पे ये number d y upon d x simple होना चाहिए, जो नंबर यहाँ हो वो नंबर यहाँ पे होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे उसका मल्टीपल नहीं होना चाहिए। मल्टीपल नहीं होगा तो उसको डिवाइड कर देते हैं। डिवाइड करते ही हमारे पास क्वेश्चन नया बनना है। देखिए d y upon d x plus two upon x y equal to x log x, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास आ गया पी इक्वल टू, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, आप कंपेयर कर लेंगे, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ बार बार, आप कंपेयर कर लेंगे, मैंने बताया ना कंपेयर कैसे करेंगे, उसी हिसाब से कंपेयर करेंगे। कैसे कंपेयर करते हैं एक बार लिख देता हूँ, फिर से लिखता हूँ यहाँ पे d y upon d x plus p y equal to q से कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करते ही हमारे पास क्या आ जाएगा, पी बराबर two upon x and Q बराबर एक्स लॉग एक्स, ये दो नंबर आ जाएंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, जैसे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करते हैं हम, क्या लिखते हैं I F integral factor, integral factor क्या होता है इक्वल टू ई की पावर माई, ई की power integration, integration P d x, E की पावर पी कितना है हमारे पास two upon integration two upon x d x, इसका मतलब हो जाएगा ई की पावर लॉग एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या हो जाएगा I equal I F equal to x square, I F equal to x square हो जाएगा। तो यहाँ पे आगे आते हैं, आगे हम इधर लिख रहे हैं, क्या हो जाएगा क्वेश्चन हमारे पास y x, y I F लिख रहा हूँ, y I F equal to integration Q I F d x, ठीक है। तो यहाँ पे y into x square X square equal to integration x log x into x square d x. ये एक्स एक्स के स्क्वायर हो जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा y x square equal to integration x three log x d x. ये हो गया फर्स्ट, ये सेकेंड। फर्स्ट सेकेंड में क्या होता है, फर्स्ट का इंटीग्रेशन सेकेंड ऐसे ही integration I let, I let यानी कि एल्जेब्रा का पहला, ये सेकेंड, सेकेंड यानी कि यहाँ पे फर्स्ट वैसे ही यहाँ पे हमारे पास रहा लॉग एक्स, इसका इंटीग्रेशन करेंगे x cube x four, x four upon four minus, minus first का, फर्स्ट का इंटीग्रेशन सेकेंड का डिफरेंशियल। तो फर्स्ट का इंटीग्रेशन हमारे पास क्या हुआ, x integration x four upon four into one upon x d x. यहाँ पे ये एक्स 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 स्क्वायर से कैंसिल हो गया तो हमारे पास ये बचेगा, यहाँ पे देखो ये बच रहा है, यहाँ पे इस वाली बात कर रहा हूँ, यहाँ बचा एक्स की पावर थ्री अपान फोर, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्स की पावर फोर अपान फोर पहले से फोर मल्टीप्लाई फोर। तो यहाँ पे इस वैल्यू को यहाँ पे पुट करते हैं, देखिए हमारे पास क्या हो जा रहा है, यहाँ पे इसको आगे लिखते हैं एक्स की power four upon four log x minus क्या आया यहाँ पे एक्स की power four upon sixteen plus c. इसमें कॉमन लेना चाहें कॉमन ले लीजिएगा, कॉमन लेंगे तो यहाँ पे एक्स की power four upon four common ले लेंगे, सिक्सटीन कॉमन ले लो, तो यहाँ पे सिक्सटीन कॉमन ले लिया तो यहाँ हो गया four log x minus one bracket close plus c. इसको इसके पावर भेज सकते हैं, यहाँ पे y x square equal to जो आंसर होगा, जो आंसर आ रहा है उस आंसर के अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन करा रहा हूँ, ध्यान दीजिए, लगाते रहिए।